एसी एन नियूज के सभी दर्शकों का स्वागत है मैं हूँ गड़ेश अगरवाल और आप देख रहे हैं दमो चिले की खबने दमो के गंगा जमला स्कूल प्रकरण और बरतमान में बच्चों के भविश के सवाल पर दमो के पतरिया की विधायक ने अपनी बात कही क्या कुछ कहा दमो की पतरिया की विधायक रामबाई सिंग ने गंगा जमना मामले को ले करके आपको सनाते हैं विरो रिपोर्ट एसी एन नियूज देखे गंगा जमना जो स्कूल है हमाई ख्याल से बीसों साल से 15-20 साल से चल रहा है साइद तो इसके पहले जो बीजेपी की सरकार है ना 15-20 साल से तो बीजेपी की सरकार है तब से बीजेपी की सासन में वो चल रहा है मंत्री मिनिस्टर को सासन में चलत रहा है देख रहे एक भी होत रही तब तो यह सब भीयत भाव और जे सब चीज़ें नहीं सामने नहीं आई एकदम से कैसे आ गई का कारण है क्या कारण है इसका कि एकदम से जे चीज़ें आ गई और उस स्कूल के पिरती वतलब इतनी ज़्यादा हाईलाइट होगा हो आज हम आपके माध्यम से सासन पर सासन से यह कई बात क्या वो चाहत है कि जब सरकारें होती हैं तो उनकों सब के साथ एक समान भेद भाव रखने चाहिए भेद भाव से नहीं चलने चाहिए इसकूल मुसलिमों को हो इसाईयों को हो चाहे हिंदूओं को हो पर इतना भेद भाव नहीं होने चाहिए मुसलिम भावियों के साथ और जी होगा है स्कूल की कोई लापरवाही नहीं है हमारे ख्याल जहां तक मुझे लगता है और आज उस स्कूल के जो बच्चे हैं आज उस्कूल के बच्चों को मारे मारे फिर रहे हैं उनके तो भवुस्कराब हो रहा अतने अच्छे स्कूलम पर रहे थे अब कॉन हों होर DAY मैं कॉन होई मैं स्कूल ही नहीं हो उनके हिसाब के और डाल दिया और collector Mapodara ने हाई कूट में भी बोल दिया कि इन बच्चों का एड़वीशन करवा दिया अगर उन बच्चों का एड़वीशन करवा दिया तो मेरे यहां भी तो छात्र जो छात्र है उनके अभी वावबा deaf हमारे हां आते हैं कि मैंनम हमारे बच्चों का एड़ी सा नहीं नहीं हुआ तो ये गलत है सरकार के लिए बहुत अच्छी सूच रखने चाहिए वो तुलसी दासने एक बहुत अच्छा दोहा है जिसम रामान में कि निंदक नीरे राखियों आंगन कुटी छवाए सरकारों के पास यांसे हिरदे रहने चाहिए सबके पृति आज हिंदू मुसलिम भेद भाव फूट डाल राजनीती करना ठीक नहीं है और कहीं न कहीं हम आपके माध्यम से जनता तक भी जा ख़बर पहुचावो चाहा कि मेरे देश मत्य प्रदेश के भाई भेहनों सबई जनों से निवेदन है जनता जनारदन से है कि जब फूट डालो राजनीती से सतरक रओ भेद भाव से सतरक रओ आप लोग नेताओं की चक्कर में मत पढ़ो आप भाई चारे से जीओ भाई चारे से रहो अच्छे से नेताओं की चक्कर में पढ़ो तो आप खुद भी बरबाद हुई और दूसरे भी बरबाद हुई अब कर रहें बिचारे फराज तो हुई है अगर भी फरान ने हो यह तो उनके ऊपर तो पता नहीं को आप अटंकवादी को केस लगा अभी तरह डार दे मका उमाय उपर जहां से जमानते मिलती हुद तेसा हैं भी कह दाईजै कि इनकी जमानते नहीं देने पुझा न का का हो रहो भाई यह तुम्हें का पता सोच नहीं सकते या इतने निमन स्तर पे लोग गर गए कि जिनकी सोचें मतलब सब्द निया के वे किलाना ऐसी इस्तिती है सरकार है जिनकी भी रहती है इतनी घटिया सोच रकती है जनकी कोई सोच हसागges और जात पाथ भाव की चलते इस्कुलों के साथ अन्याय करने स्कुल बंद करने स्कुलों के मेंबरों को पर फरारी कर काऊ जेकेस काऊ बेकेस एक गलत है अगर वो हिंदू का किसी हिंदू का स्कूल होता तो कुछ नहीं होता है इसे कई स्कूल है हम उधाराणेयद इतने जल्दी आज अज मद्द्प्रदेश में अपने दमो जिले में इतने फरजी काम हो रहा है कि का वैसी समाज की सीट है सरपंची की है सामाज समाच के सरपंच बने फिरें। पिछ्ला बारिकी सीठे सामान समाच के सरपंच बने हैं। यहां दू जहा, टें तो मेतर चल रहा है कुछ द Switch कर